अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम Sohail अब्बास है और आप देख रहे हैं Learn with Sohail Official YouTube channel. नाज़रीन, आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा आईआर का, Russian strategic culture. हम उसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आज कि ये किस चीज़ के ऊपर बेस करता है, फैक्टर्स कौन से हैं russia के जो strategic culture है उसकी बैक बैक एंड पे। तो विदाउट वेस्टिंग जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप इसको थोड़ा सा स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थ्योरीज एक बार दोबारा बता देता हूँ, थोड़ी सी जस्ट सिर्फ हम एक अंडरस्टैंडिंग लेंगे। रियलिज्म जो होती है वो बेसिकली अनार्की की थ्योरी है, उसके अंदर दुनिया के अंदर जो निज़ाम है वो अनार्किक है और हम सेल्फिश हैं बहुत ज़्यादा, स्टेट्स सेल्फिश होती हैं, ठीक है, और स्टेट्स जो हैं वो they are major actors और वो जो भी काम करती हैं वो रैशनल तरीके से करती हैं। और उसके अलावा जो रियलिज्म है वो ये कहते हैं कि मैक्सिमाइजेशन ऑफ your power होनी चाहिए। जो लिबरलिज्म है वो कहते हैं जी नहीं, दुनिया के अंदर कोऑपरेशन होनी चाहिए, इंसान सेल्फिश नहीं है और उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करना चाहिए, ग्लोबलाइजेशन के ऊपर फ़रोग़ देना चाहिए, या इस तरह की चीज़ें, ठीक है। तीसरा है जी कंस्ट्रक्टिविज्म, वो कहते हैं जी नहीं कि ये ना रियलिज्म ना लिबरलिज्म, ओनली कंस्ट्रक्टिविज्म ये है कि दुनिया के अंदर कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं होती, हर चीज़ सिर्फ एक आइडिया है। वो आइडिया अगर फॉर एग्जांपल आप बना लें कि हमने कोऑपरेट करना है तो आप कोऑपरेट करेंगे, अगर आपने ये बना लिया है कि हम सेल्फिश हैं तो फिर आप सेल्फिश ही रहेंगे, ठीक है। तो वो कहता है जी कि नहीं, कोई इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं है, आप सिर्फ जस्ट आपके अपने माइंड्स के अंदर की ये गेम है, ठीक है, जिसको आपने ये सना बता लिया और वो उसी माइंड का ही आप चूरन बेच रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी स्टेट्स जो हैं वो एक परमानेंटली एक ही कंडीशन के अंदर रन नहीं करती, कभी उसका कोई कभी उसकी कोई पॉलिसी होती है और कभी उसकी कोई और पॉलिसी होती है। तो इन चीज़ों को ये जो तीन मेजर थ्योरीज हैं डिस्कस करती हैं। अब फर्दर हम russia की जो strategic culture देखते हैं और इसके अंदर जहाँ जहाँ थ्योरी होगी उसको भी हम इम्प्लीमेंट करते रहेंगे। सबसे पहले जी प्रिजनर्स ऑफ जियोग्राफी एक बुक है टिम मार्शल की, ये बहुत कमाल की बुक है, बहुत अच्छी बुक है। इवन के मैंने खुद अभी तक रीड नहीं की, लेकिन इसके कुछ जो आइडियाज़ हैं वो मैंने लिए हैं, बहुत कमाल के हैं। It is in my to do list, मैं आपको भी रिकमेंड करूँगा if you are going for C S S, P M S या किसी U P S C, I A S, किसी भी कंपिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं and you want to know about the geography of the world, मतलब कि किस तरीके से जियोग्राफी जो है वो फॉरेन पॉलिसी के अंदर अपना रोल प्ले करती है, so you must have to read this Prisoners of Geography Tim by Tim Marshall. बहुत कमाल की बुक है, इसे आप रीड करें। तो इसके अंदर ना वो बेसिकली क्या कहता है कि russia जो है it is a prisoner of geography, ठीक है। क्यों प्रिजनर ऑफ जियोग्राफी है? क्योंकि उसके पास कोई बैरियर्स नहीं है। आप अगर फॉर एग्जांपल russia को पाकिस्तान के साथ कंपैरिजन करें तो पाकिस्तान के एक साइड के ऊपर अफ़गानिस्तान है, ठीक है, एक साइड के ऊपर साथ ईरान है, आपके ऊपर चाइना है, ठीक है, और पहाड़ हैं, ठीक है, आपके जो ईस्ट है उसके अंदर इंडिया है, ठीक है, और आपके वेस्ट के अंदर क्या है, अ, उसको क्या कहते हैं यार, बहर अरब, ठीक है, इसको आप बहर अरब कह रहे हैं। तो आप ये देखें कि पाकिस्तान की अगर नॉर्थ वाली साइड पे भी हमें पहाड़ों ने बचाया हुआ है और साउथ वाली साइड पे हमें किसने बचाया हुआ है, दरिया ने, मतलब के समंदर ने। एक साइड पे हमारा चलो एक दोस्त है और दूसरे के साथ हम कोशिश करते हैं कि वो दोस्त रहे, और एक साइड पे हमारा दुश्मन है, मतलब कि हम दो साइड से सेफ हैं। एक साइड पे हमें कुछ थोड़ा बहुत भरोसा हो जाता है कि हमारा दोस्त हमारी मदद कर देगा, और एक साइड पे हमारा दुश्मन है। जबकि अगर फॉर एग्जांपल आप इसको हटा दिया जाए, ठीक है, और इसकी जगह अगर फॉर एग्जांपल हम देखें, एक सेकेंड सिर्फ, अगर फॉर एग्जांपल हम देखें यहाँ पर russia को, ठीक है, अगर यहाँ पर russia देखें तो इसकी एक तो बाउंड्री बहुत बड़ी है, ठीक है, दूसरा इसके ऊपर साइड पे ना यहाँ पर आर्कटिक है, ठीक है, और आर्कटिक मतलब कि हमारा पाकिस्तान के अंदर इस तरीके की सिचुएशन नहीं है कि हम ऊपर जा ही नहीं सकते या वहाँ पर पहाड़ इस तरीके से हैं कि वहाँ पर बंदा कोई रिहाइश ही नहीं है। ये जो एरिया है यहाँ पर सिर्फ बर्फ़ होती है, ठीक है। उसकी जो लेफ़्ट साइड पे यहाँ पर है ये सारा जो ईस्टर्न यूरोप है तकरीबन, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल हाँ इस इस साइड पे भी यूरोप है और इस साइड पे भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, ठीक है। एक को ईस्टर्न यूरोप कहते हैं और दूसरे को वेस्टर्न यूरोप कहते हैं। और जो नीचे है उसके ये भी तकरीबन टू सम एक्सटेंट आप यही कह लें कि जो जो यूरोपियन नेशंस और उनके अलाइज ही हैं जो कि यहाँ पर हैं। तो अब मसला ये है कि जो russia था उसने ईस्टर्न यूरोप के ऊपर ना आ, कुछ थोड़ा बहुत अपनी जो धाक थी वो बैठाई बनाई हुई थी, लेकिन इस पे भी जो यूरोप है वो with the passage of time अपनी जो नेटो है उसकी एक्सपेंशन करता हुआ नज़र आ रहा है। आप इसकी जो मैनिफेस्टेशन है वो आप मैं मैं अभी अब या तो नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं यूएस के इसी की फर्दर फॉरेन पॉलिसी बता रहा हूँ उसके अंदर मैं प्रॉपर मैप से भी आपको समझा दूंगा। तो अब मसला ये है कि russia ये चाहता है कि जो एक आयरन कर्टन है ना, एक कर्टन सा बन जाए, ठीक है, यहाँ से ऑनवर्ड जो नेटो है वो आगे इंटर ही ना हो, ठीक है। और वो ये चाहता है कि उसके एक माइंड के अंदर है कि जो वेस्ट है वो हमेशा russia के ख़िलाफ़ ही रहेगा, ठीक है। तो मसला यहाँ पर आ जाता है कि अब जो इसकी जियोग्राफी है वो कि अपने आप को एक इंसर्कलमेंट समझता है इन द यूरोपियन कंट्रीज़, ठीक है, जिसकी वजह से उसके यहाँ पर इर्द गिर्द कोई इस तरह के दोस्त नहीं है, जिसकी वजह से जो रशियन जो लीडरशिप है उनके माइंड्स में यही है कि हमेशा जो वेस्ट है वो will be hostile towards Russia, ठीक है। और यही इसकी जो लैंडस्केप थी उसके अंदर कोई इस तरह के पहाड़ नहीं है, कोई इस तरह के, के दरिया नहीं है, उसका कोई वार्म वाटर्स के साथ उसका कोई लिंक नहीं है। तो उसकी वजह से ही ये जो दो इन्वेजन हुई थी, एक 1812 के अंदर नेपोलियन ने, अभी तक russia के अंदर दो मेजर इन्वेजन हुई हैं, एक 1812 के अंदर नेपोलियन ने की थी, दूसरी 1941 के अंदर हिटलर ने की थी। ठीक है, दोनों ने जो रोड यूज़ किया था, जो वो मतलब कि वो शायद ये यूक्रेन वाली साइड से ही आता हुआ, पोलैंड यूक्रेन और इस साइड से ही वो गए थे, मुझे अभी एग्जैक्ट इसका आइडिया नहीं है, लेकिन वो सिर्फ क्योंकि इसका कोई बैरियर नहीं था, ठीक है, जिसकी वजह से इसको डायरेक्ट उन्होंने ना हिट कर लिया था और बहुत बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। इवन कि जब वर्ल्ड वार टू हुई थी और जिस तरीके से जो स्टालिन था उसने हिटलर को रोका russia के अंदर, वो कहते हैं कि it was one of the costliest war in the history. ठीक है, कि जिस तरीके से हिटलर को रोका गया था यहाँ पर, बहुत ज़्यादा जो है russia के जो सोल्जर्स थे वो बहुत ज़्यादा मारे गए थे और russia को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। ठीक है, तो बेसिकली ये सारी तफसील बताने का मकसद ये है कि russia जो है it is a prisoner of geography. इसका कोई सहरा नहीं है, कोई पहाड़ नहीं है, कोई इस तरह इस तरीके का एक नेचुरल जो strategic हेज होता है ना वो इसका कोई नहीं है, जिसकी वजह से उसके ये बैरियर्स नहीं है और उसके ऊपर जो इन्वेजन है वो ईजिली बन सकती है। और दूसरा ये है कि इंसर्कलमेंट ऑफ यूरोपियन नेशंस, जिसकी वजह से भी, और नेटो की एक्सपेंशन है उसकी वजह से भी, मतलब कि ना जो एक russia है वो है prisoner of its geography. Similarly दूसरा है जी rejection of post cold war जो रूल्स हैं based on new world order. ये russia कई बार इस चीज़ को निगेट कर चुका है कि मैं जो नहीं मानता इस तरह के जो कानून हैं, वो कहते हैं ना तेरे बनाए हुए कानून को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तो ये वो ये सिचुएशन है कि मैं russia ये कहता है कि ये जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है ये यूएस ने बनाया था और उस टाइम मैं इस कंडीशन में नहीं था कि मैं वहाँ पर उसके सामने बोल सकता, लेकिन अब मैं हूँ तो मैं बोल सकता हूँ और मैं इस चीज़ को नहीं मानता। उसके बाद ये रिस्क टेकिंग पॉलिसी है, ठीक है, russia की। अब जिस तरीके से उसने 2014 के अंदर उसने यूक्रेन के अंदर किया, अभी जो 2021 के अंदर, सॉरी 22 के अंदर अगेन उसने किया, मतलब कि जो इन्वेजन होती हैं वो किस 2008 के अंदर उसने मुख्तलिफ जो जॉर्जिया के अंदर जो इशू हुआ था, वो बेसिकली क्या करता है, वो कोशिश ये करता है कि वो रिस्क टेकिंग वाली सिचुएशन में उसकी ओवरऑल जो पॉलिसी रही है वो रिस्क टेकिंग ही रही है। ठीक है, फर्दर अगर हम देखें तो जो इसकी हिस्ट्री है, हिस्ट्रिकली जो russia है वो it was one of the country जो कि बहुत ज़्यादा वॉर्स के साथ इन्वॉल्व रहा है, उसके एडवर्सरियल रिलेशंस रहे हैं with EU, and these are the things जो कि अब फर्दर अगर हम देखें तो इसके जो की फैक्टर्स हैं ना russia के जो strategic फैक्टर्स के, उनके अंदर यही चीज़ें बार बार आएंगी। मतलब कि जिस तरीके से आप उसकी जियोग्राफी है वो एक मेजर फैक्टर है behind the Russian strategic culture. मतलब कि जब आपने कुछ भी बनाना होता है, लाइक अगर पाकिस्तान का अगर strategic culture देखा जाए तो पाकिस्तान के ओवरऑल जो रिलेशंस हैं वो दो मेजर नेशंस के साथ और बहुत इनके इनके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है पाकिस्तान की, एक अफ़गानिस्तान और दूसरा इंडिया, क्योंकि इन दोनों से ही पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी ओवरऑल दुनिया के अंदर चल रही है, पाकिस्तान का यूएस के साथ, russia, चाइना, इनके साथ जो रिलेशंस हैं वो इन्हीं दो कंट्रीज़ की वजह से हैं, या पाकिस्तान के इंडिया के साथ या पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ। इसी तरह अगर आप Russian strategic culture देखा जाए तो वहाँ पर जो ज़्यादातर है वो जियोग्राफिक लैंडस्केप की बेस पे वो अपने आप को एक्सपेंड या नैरो करता है या उसके ओवरऑल वो दुनिया के साथ जो इंटरेक्ट करता है। अगर उसका पॉलिटिकल कल्चर देखा जाए तो imbibed in the minds of Russian leadership that Western hostility towards Russia, जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद जी डोमेस्टिक डिके, वो खुद भी Russian strategic culture saw major shift in 1918 जब बोल्शेविक रेवोल्यूशन हुआ, ठीक है। उसके बाद फिर मतलब कि ना इस तरह डोमेस्टिक डिके russia ने बहुत ज़्यादा देखे हैं। आप 1918 का देख रहे हैं जब वहाँ पर वॉर हुई, रेवोल्यूशन आया। उसके बाद आप 1945 देख रहे हैं कि जब वहाँ पर जंगें हुई, वर्ल्ड वार टू जैसे ख़त्म हुई थी तो russia के ऊपर जो इन्वेजन हुई थी हिटलर की, उसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। फिर उसके बाद 1991 देख लें, russia अगेन टूट गया, ठीक है। उसके बाद फिर अभी जो 2014 के अंदर जब क्रीमिया के ऊपर उसने अटैक किया था, अगेन देखने पॉलिटिकल आइसोलेशन। 2022 के अंदर जब अगेन देखें आप यूक्रेन के ऊपर जब उसकी इन्वेजन होती है, ठीक है, और अभी जो डोमेस्टिक मोराल है वो अगेन russia का बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है। तो ये जो एक शिफ्ट्स हैं russia के अंदर ये बहुत ज़्यादा आती रही हैं, लाइक 1918 से लेकर 2018 2022 तक ये पूरे एक सौ साल की जो एक हिस्ट्री है उसके अंदर अगर आप देखें तो डोमेस्टिक डिके russia के अंदर मल्टीपल टाइम्स आया है। और मज़े की बात यह है कि वह स्टेट सर्वाइव भी कर गई है। उसके बाद फर्दर देखें तो फुट होल्ड ऑन पेरिफेरी, मतलब कि नेक्स्ट मेजर शिफ्ट, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, collapse of USSR, absence of strategic depth. अब हमारा जो है, हम अफ़गानिस्तान के साथ जो पिछले 40-50 साल से हम कोशिश यही कर रहे हैं कि किसी तरीके से वो एक हमारी strategic डेप्थ बन जाए। Strategic डेप्थ ये होता है कि अगर फॉर एग्जांपल ये ए स्टेट है, ठीक है, ये बी स्टेट है और ये सी स्टेट है, ठीक है। अब ये जो है ना ए, इसका जो बी है ये दुश्मन है, ठीक है, और जो सी है ये लाइक दोस्त है, ठीक है। तो अब ना ये जो ए स्टेट है ना, ये कोशिश करेगी कि ये इस सी स्टेट को अपने साथ मिला ले, ताकि अगर फॉर एग्जांपल बी स्टेट इसके ऊपर हमला करती है तो वो इस चीज़ को या यहाँ पर जो टेरिटरी है जो कि सी स्टेट की है इसको यूटिलाइज कर सके एंड दोबारा रिवाइव कर सके और अगेन अटैक कर सके ऑन बी, ठीक है। तो हम ये जो सी है इसके साथ जो हमारे रिलेशन होते हैं हम इनको कोशिश करते हैं दोस्त बनाने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारा strategic डेप्थ क्या है, मतलब कि मुश्किल वक्त में वो हमारा साथ बन सके, वो हमारा हाथ बन सके, वो एक हमारा राइट हैंड बन सके, ताकि हम वहाँ पर जो सिचुएशन हम अपने दोस्त के अपने दुश्मन के साथ एक अच्छे तरीके से नबर्द आजमा हो सके, ठीक है। तो ये एक strategic डेप्थ जो है ना, ये russia उस चीज़ के लिए काफ़ी अरसे से सोच रहा है क्योंकि उसे कुछ इस तरीके से नहीं मिल रहा, इसलिए उसने ये जो यहाँ पर अगर फॉर एग्जांपल ये सारा russia है तो यहाँ पर बेलारूस और यूक्रेन है। अब ये यहाँ पर अगर फॉर एग्जांपल वेस्ट आ जाता है तो ये डायरेक्ट फिर आगे russia है, तो उसके ऊपर उनके लिए अटैक करना बहुत आसान हो जाएगा। दैट्स वाई जो russia है वो ये बेलारूस और यूक्रेन को as a strategic depth depth इस्तेमाल करता था कि ये मेरे और यूरोप के दरमियान एक एज ए strategic डेप्थ का रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है। उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हैं इस लिहाज से। एंड ये जो अब हमने देखा कि एक जियोग्राफी हो गई, पॉलिटिकल कल्चर हो गया, उसके अलावा domestic decay, foothold on periphery, उसके अलावा एब्सेंस ऑफ strategic डेप्थ, ये मेजर रीजंस हैं ऑफ Russian strategic culture. मतलब कि जो एक बिल्ड होता है, जो एक russia का strategic culture बनता है, वो इन चार से पांच चीज़ों के ऊपर रिलाई करता है। तो ये था जी हमारा strategic culture. और इसके अंदर आपने देखा होगा कि मैं ज़्यादातर जो है वो जियोग्राफी के ऊपर ही रहा हूँ, क्योंकि russia की जितनी भी बात है, जितना कुछ भी है ना, अगर आप उसकी जंगें देखें, आप उसके रिलेशंस देखें, आप उसकी फ्रेंडशिप देखें, जितना कुछ भी है ना, वो सारा उसकी जियोग्राफी के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो आज हमने जो देखा है वो russia का strategic culture देखा, वो कौन से ऐसे की फैक्टर्स हैं जो उसके strategic culture की बेस बनाते हैं, ठीक है। फर्दर हम इंशाअल्लाह ताला russia की जो फॉरेन पॉलिसी है हम उसको देखेंगे और उसके साथ साथ हम अपने जो लेक्चर्स हैं उनको कंटिन्यू करेंगे। विद this word ji, thank you, अल्लाह हाफिज़।